Hello friends, welcome back to my channel art factory PD. Friends, आज एक बहुत ही प्यारी पेंटिंग मैं लेकर आई हूँ, white Georgette पर है और इसके लिए ना ही आपको कोई ब्रश उठानी है, ना ही कोई शेडिंग टेक्निक लगानी है, लेकिन फिर भी हमें शेडिंग करनी है। किस तरह से कैसे करेंगे ये आप पूरी वीडियो में देखिएगा। फ्रेंड्स, मैंने इसमें आपको बॉर्डर क्रिएट करना बताया है और रोज़ के फ्लावर्स बताए हैं, लीफ बताए हैं। जो फ्लावर्स है वो Triple शेडिंग में है, बॉर्डर भी Triple शेडिंग में है और जो लीफ है वो डबल शेडिंग में है। तो पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, ना ही कोई आउटलाइन की ज़रूरत, लेकिन फिर भी बहुत खूबसूरत ये सूट लग रहा है। फाइव मीटर का सूट है, पूरा पंजाबी सूट। और आप में से किसी को चाहिए तो प्लीज़ मुझे मैसेज कीजिएगा, मैं आज डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर भी डालूंगी, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो पूरी वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा। पसंद आए वीडियो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके रख लीजिएगा रेगुलर नोटिफिकेशंस के लिए। और मेरे साथ बने रहिएगा art Factory PD चैनल पर। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा, ऐसी ट्रिक्स ऐसी टेक्निक्स आपको कोई नहीं सिखाएगा। सो फ्रेंड्स, ये है white Georgette का फैब्रिक और मैंने इसको जो हमारा कार्डबोर्ड है उस पर मैंने ये इसको जो है फिक्स कर लिया है। और ये जो है फाइव इंचेस का बॉर्डर है। ये जो स्टेंसिल है मैं बॉर्डर के लिए यूज़ करूँगी। आपने पहले भी देखा है, मैंने मुग़ल आर्ट की एक वीडियो डाली थी, उसमें मैंने आपको ये स्टेंसिल दिखाया था और ज़रूर देखिएगा वो वीडियो, बहुत प्यारी पेंटिंग्स है मुग़ल आर्ट की, चार पेंटिंग्स एक वीडियो में है। सो उसका जो लिंक है मैं आई बटन में आपको दे दूँगी। और कलर्स हम कौन-कौन से यूज़ करेंगे, मैजेंटा कलर हम जो डीप ब्रिलियंट पर्पल कलर हमारी किट में आता है वो वाला कलर है, और इसके साथ ही मैं यूज़ करूँगी क्रोम येलो कलर और साथ में ऑरेंज कलर। ये हम यूज़ करेंगे बॉर्डर के लिए और फ्लावर्स के लिए। इस तरह के जो वेस्ट स्पंज होते हैं उन्हीं से आज हम काम चलाएंगे। कोई हम स्पंज ब्रश नहीं यूज़ करेंगे, कुछ भी नहीं, कोई कलर की कंसिस्टेंसी चेंज करने की भी आपको ज़रूरत नहीं। बिल्कुल आपको जो है नीट एंड क्लीन पेंटिंग आज मैं आपको करना सिखा रही हूँ। सिंपल stencil printing तो मैं आपको पहले सिखा चुकी हूँ, अगर आप वो देखना चाहते हैं ना तो आप जो है एंड स्क्रीन पर मैं उसका लिंक आपको दूंगी, आप ज़रूर देखिएगा। उसमें स्टेंसिल कटिंग भी मैंने बताया है। सो देखिए, जो हम शेडिंग कर रहे हैं, ट्रिपल शेडिंग, उसमें मैं जो स्टार्ट कर रही हूँ लाइट जो हमारा तीनों कलर्स में से वो है उसको मैं ले रही हूँ। सबसे पहले हम लाइट से स्टार्ट करेंगे और देखिए किस तरह से मैं जो है ना संभाल संभाल कर जो है ये येलो कलर कर रही हूँ। जो हमारे बाकी के जो बॉक्सेस हैं ना उनमें ये कलर नहीं जाना चाहिए, वरना आपका जो है बॉर्डर ज़्यादा चौड़ा हो जाएगा। अगर आपको चौड़ा बॉर्डर लेना है ना तो आप उनमें भी कलर कर सकते हैं। तो देखिए हल्का हल्का टैप मैंने बीच में भी कर दिया है कहीं कहीं, क्योंकि ये देखिए अब मैं जब ऑरेंज कलर करूँगी ना तो शेडिंग देखिएगा आप इसमें कितनी परफेक्ट शेडिंग होती है, ब्रश से भी ज़्यादा अच्छी इसमें शेडिंग होती है। मुझे stencil printing करने में बहुत मज़ा आता है। आप में से किस किस ने पहले भी की है stencil painting, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और किसको मेरी तरह सबसे अच्छी लगती है, सबसे ईजी लगती है, ये भी मुझे बताइएगा। तो देखिए इस तरह से जब हम इसको करेंगे ना टैप टैप करके, और देखिए जहाँ येलो कलर है ना वहाँ पर भी मैं कर रही हूँ, यानी कि जो हाफ पोर्शन में किया था, और उसके बाद इसकी मिक्सिंग भी करेंगे हम अलग स्पंज के साथ। तो ये अलग स्पंज है और ये मैंने वेट करके रख दिया था पंद्रह मिनट पहले, तो इसमें हल्का सा पानी था। अब ये जो नीचे का पोर्शन जितना भी बचा है यहाँ मैं ले रही हूँ डीप ब्रिलियंट पर्पल कलर, यानी कि हमारा पिंक कलर। और पिंक कलर के साथ आप देख रहे हैं ना ऑरेंज की शेड आ रही है, तो वो ज़्यादा ब्राइट नहीं लग रहा है, तीनों कलर एक ही फैमिली से लग रहे हैं, बिल्कुल मिक्सिंग में लग रहे हैं। सो ये कि ये जो तरीका है ये बहुत अच्छा है शेडिंग का, और मुझे इसमें जो है ना सेटिस्फाइंग रिज़ल्ट मिला है। आप सब देखिएगा, अभी जब मैं ये स्टेंसिल उठाऊंगी ना तब आपको समझ में आएगा कि इसका रिज़ल्ट कैसा है और कैसा हमें मिलता है। क्लियरली समझने के लिए ध्यान से आप देखिए किस तरह से मैं जो है स्पंज के साथ एक एक कॉर्नर में कलर कर रही हूँ। और ये जो कॉर्नर्स हैं किसी भी डिज़ाइन के हों, आपके पास कोई भी डिज़ाइन हो, उस कॉर्नर को मत भूलिएगा, क्योंकि कॉर्नर से हमारा अगर रह जाता है ना तो उसकी शेप ख़राब हो जाती है। ये अलग स्पंज के साथ मैं अब मिक्सिंग कर रही हूँ, और अब ये मिक्सिंग अब आप जब मैं स्टेंसिल उठाऊंगी ना तब आप देखिएगा। देखिए सारा मैंने अलग स्पंज के साथ मिक्स कर दिया है, क्योंकि वो वेट स्पंज था ना तो उससे मिक्सिंग बहुत अच्छी और बहुत इजीली हो गई है। ये हमने किया और उसके बाद देखिए अब जादू, ये हमारा रिज़ल्ट है। कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा। तो देखिए अब जल्दी जल्दी एक बार और देख लीजिए, क्योंकि इस तरह के जब हम स्टेंसिल लेते हैं ना तो हमें ये दिक्कत आती है फ्रेंड्स कि हम इसको कैसे करें, हमारा एक बॉक्स बीच में खाली जाता है। तो कोई बात नहीं, इसको हम बाद में अलग से कर लेंगे। इतनी देर हम इसके जो है बाकी का बॉर्डर बनाएंगे, और जो बीच का हमारा स्पेस होगा कोई एक बॉक्स लेकर और हम उस सीरीज़ को वहाँ से कंटिन्यू कर लेंगे। लेकिन ये याद रखिएगा पाँच इंच का अगर बॉर्डर लिया है ना तो पाँच इंच में ही आपका वर्क आना चाहिए। उसी के अकॉर्डिंगली आपको स्टेंसिल का जो है चुनाव करना होगा, उसी के अकॉर्डिंगली आपको शेडिंग करनी होगी। अगर थोड़ा भी बाहर जाता है तो वो चीज़ ना अलग से अनइवन लगती है, और लेकिन अगर चली भी जाए तो क्या उसको लाइट रखने की कोशिश कीजिए। मतलब ऐसी शेडिंग रखिए जैसे जो फेड होती है, मतलब बिल्कुल लाइट होती है, जैसे हमारा बहुत लाइट लाइट। आप देखिए अगर खुद से स्टेंसिल पकड़ रहे हैं ना तो ये दिक्कत भी आती है, आपका स्टेंसिल आपके स्पंज के साथ उठने लग जाता है। लेकिन उसको बहुत संभाल कर कीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि जब भी आपका जो वर्क है क्लियरली आएगा जब आप हर चीज़ का ध्यान रखेंगे। अगर आपका स्टेंसिल सरक जाता है तो आपका जो बॉक्सेस हैं ये ये छोटे बड़े हो सकते हैं, क्योंकि हमारा अगर प्रॉपर जगह पर नहीं रखा गया तो वो आगे पीछे हो जाता है, उससे कोई बॉक्स हमारा बड़ा और कोई छोटा हो जाता है। सो ये जो है ये तरीका हम जो अक्सर जो जल्दी हमें पेंटिंग करनी होती है उसमें यूज़ करते हैं। और एक और बात बताना चाहती हूँ फ्रेंड्स मैं आपको कि ये जो पेंटिंग है ना ये एज बिल्कुल सॉफ्ट रही है फैब्रिक पर ब्रश आर्ट से ज़्यादा। अब देखिए बॉर्डर तो हमारा हो चुका है, फाइनल लुक मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। और ये स्टेंसिल है जो मैंने आपको एक बार पहले बात की थी ना कि दो स्टेंसिल्स का हम वर्क किस तरह से करते हैं, मतलब दो कलर का स्टेंसिल, तो इस तरह से होता है। अब देखिए एक स्टेंसिल में मैंने रोजेज़ कट किए हैं और एक में मैंने लीफ कट किए हैं, और जो सेंटर में आपको पॉइंट दिख रहा है ना मार्कर से, वो मार्क इक्वल रहेगा और वही मार्क हम सेंटर लाइन के आसपास रखेंगे या फिर सेंटर लाइन पर रखेंगे, जिससे हमारा डिज़ाइन प्रॉपर आए। तो देखिए अब ये है जो मार्क, देखिए अब मैं इस मार्क को फिक्स करने वाली हूँ। यहाँ मैंने जो नेक है हमारा वो लिया है और नेक के साथ ही मैं फ्लावर बना रही हूँ। और ये जो मेरा स्टेंसिल है ना ये थोड़ा उड़ रहा था, इसीलिए मैंने सीज़र रखी है, अदरवाइज़ इसका कोई काम नहीं है। और जो एक रोज़ है ऊपर वाला और दोनों बड, ये मैं बनाने वाली हूँ। नीचे वाला रोज़ मैं नहीं लूँगी क्योंकि मुझे गैप रखना था, मुझे एक बेल के पैटर्न में नहीं बनाना था। और ये स्टेंसिल फ्रेंड्स आज से नहीं, मैं कम से कम पंद्रह साल पहले से यूज़ कर रही हूँ। ये स्टेंसिल को पंद्रह साल हो गए मेरे पास। मैंने इसको बनाया था जब मैं करती थी, सीखती थी, और ये स्टेंसिल से मैंने बहुत सारी बेडशीट्स बनाई थी। और अगर आप कहेंगे तो मैं इसी स्टेंसिल से बेडशीट भी आपको बनाकर दिखाऊंगी। सो देखिए येलो कलर हमने बाहर की तरफ रखा, ऑरेंज कलर हमने पेटल्स के अंदर की तरफ रखा, और जहाँ बिल्कुल सेंटर है ना फ्लावर का, वहाँ हमने किया मजेंटा कलर। और जब तीनों कलर हमारे स्पंज में मिक्स हो गए तो हमने उससे किया हमारी रोज़ बड, क्योंकि हमारी जो रोज़ बड है उसमें हम शेडिंग इस तरह से देंगे कि हमारा इक्वल आए। अब देखिए हम इसको रख कर देखेंगे कि हमारा प्रॉपर कहाँ तक आ रहा है, तो हम इसको टच नहीं कर सकते क्योंकि हमें बेल का पैटर्न नहीं चाहिए। तो अब यहाँ से हम डिसाइड करेंगे हमें गैप कितना चाहिए। तो देखिए डेढ़ इंच का गैप मैंने लिया है हर एक स्टेंसिल के बीच में।
और अब देखिए क्लोज़ करके मैं आपको दिखा रही हूँ, जिस तरह से हम लाइट शेडिंग को बाहर की तरफ और डार्क शेडिंग को अंदर की तरफ रखते हैं ना फ्रेंड्स, उसी तरह से लाइट शेडिंग यानी कि येलो कलर को मैंने पेटल्स में बाहर की तरफ रखा, अंदर की तरफ ऑरेंज कलर और सबसे अंदर मैंने रखा मजेंटा कलर। अब आप ये तो देख ही रहे हैं कि एक ही स्पंज से कर रही हूँ तो शेड आ रही है और उसकी वजह से शेड डिफरेंट नहीं लग रही है। तो अब ये जो स्टेंसिल है हमारा, अब देखिए इसको हम प्लेस करेंगे और ग्रीन कलर का वर्क करेंगे। ध्यान से देखिएगा यहाँ पर अब हम टू कलर की शेडिंग करेंगे। सैप ग्रीन कलर और क्रोम येलो कलर ही मैंने लिया है। अब मैं जिस तरह से करूँगी आप भी उसी तरह से कीजिएगा, बहुत इजीली और बहुत अच्छे से वर्क होगा। तो देखिए जो हमारी बीच की स्टेम है ना, सबसे पहले हम उसको लेंगे क्योंकि वो हमें डार्क ग्रीन ही रखनी है। और लीफ में आप देख रहे हैं मैंने हल्का टचअप दिया है इनर कॉर्नर्स पे। मैं जो ये लीफ है ना नीचे वाले, ये नहीं बनाने वाली हूँ। ऊपर का पोर्शन मैं जो है हमारे इसका फ्लावर का और इसका लीफ का मैं ले रही हूँ। तो देखिए अब फ़ैन चलेगा तो स्टेंसिल भी उड़ेगा। अब ये ग्रीन कलर हमने रफली किया है, अब हम येलो कलर करेंगे।
तब हमें जो इसके जितने भी कॉर्नर है, चाहे इनर कॉर्नर हो चाहे आउटर कॉर्नर हो, सबको अच्छे से फिल करना है।
लेकिन अब याद रखिएगा जब हम दोनों कलर की मिक्स।
यानी कि आप जब कलर करेंगे तो आपको रफली कलर करना है, लेकिन जब आप मिक्सिंग करेंगे तो आपको इवनली एक एक कॉर्नर और एक एक शार्प एंड को लेकर हमें जो है ये एंडिंग करनी है, इसकी मिक्सिंग करनी है, तभी आपकी शेडिंग परफेक्ट लगेगी। अब आप देख रहे हैं जो हमारे लीफ की जैसी शेडिंग थी, जैसा स्टेंसिल था, बिल्कुल वो ही आया है, लेकिन डबल शेडिंग में। अब आप एक बार थोड़ा सा क्लोज़ करके और देख लीजिए ताकि कहीं पर भी किसी चीज़ की ऐसी गुंजाइश ना रहे कि आपको समझ में नहीं आया। तो इस तरह से हम जब ये वर्क करेंगे तो हमारा रिज़ल्ट तो अच्छा आता ही है, फैब्रिक भी सॉफ्ट रहता है और लॉन्ग लास्टिंग रहता है, क्योंकि हम डायरेक्ट कलर यूज़ कर रहे हैं, ना ही पानी है ना ही मीडियम है, कुछ भी नहीं है, बस कलर लिया बॉटल से, स्पंज से हमने किया। अब देखिए कंप्लीट लुक, ये तो है हमारा प्यारा सा बॉर्डर। और अब आपको मैं दिखाती हूँ, ये है इसकी स्लीव्स। स्लीव्स पे मैंने तीन ही जो है हमारे बॉक्सेस लिए हैं और एक फ्लावर का जो है ये लिया है डिज़ाइन। और अब ये देखिए हमने सेंटर में हम मुझे पूरी एक रॉ चाहिए थी इसकी रोज़ की, तो पूरी रॉ ली है सेंटर में। और जो हमारे स्लिट्स हैं वहाँ पर मैंने छोटी जो दो दो रोजेज़ का जो है ये लिया है डिज़ाइन। अब आप पूरा लुक देख रहे हैं, कैसा लग रहा है आपको ज़रूर से ज़रूर मुझे बताइएगा। वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, जितना हो सके उतना कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अगर stencil printing का बेसिक सीखना चाहते हैं ना तो लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिएगा और मुगल आर्ट की वीडियो का लिंक आपको आई बटन में मिलेगा। fabric painting के और भी।